भारतीय मसालों में हल्दी का एक अलग ही महत्व है। यही कारण है कि आपको हर घर की रसोई में हल्दी ज़रूर मिलेगी। हल्दी खाने का स्वाद और रंग रूप तो बढ़ाती ही है, साथ ही यह कई तरह के रोगों से भी रक्षा करती है। प्राचीन काल से ही हल्दी को जड़ी बूटी के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। आयुर्वेद में हल्दी के फायदे के बारे में विस्तृत उल्लेख है। इस लेख में हम आपको हल्दी के फायदे, नुकसान और खाने के तरीके के बारे में विस्तार से बता रहे हैं। हल्दी की कई प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें मुख्य रूप से निम्नलिखित चार प्रजातियों का प्रयोग चिकित्सा में किया जाता है। हल्दी की इस प्रजाति का उपयोग मुख्य रूप से मसालों और औषधियों के रूप में किया जाता है। इसके पौधे साठ माइनस नब्बे सेमी तक ऊंचे होते हैं। इस हल्दी का रंग अंदर से लाल या पीला होता है। यही वह हल्दी है जिसका उपयोग हम अपने घरों में सब्जी बनाने में करते हैं। इसे जंगली हल्दी कहते हैं। इस हल्दी के कंद और पत्तों में कपूर और आम जैसी महक होती है। इसी वजह से इसे आमा हल्दी कहा जाता है। इसे काली हल्दी कहते हैं। मान्यताओं के अनुसार इस हल्दी में चमत्कारिक गुण होते हैं। इस हल्दी का उपयोग ज्योतिष और तंत्र विद्या में ज़्यादा होता है। हल्दी के फायदे और सेवन का तरीका। हल्दी हमारे शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाती है, जिस वजह से तमाम तरह की संक्रामक बीमारियों से बचाव होता है। हल्दी में वात कफ दोषों को कम करने वाले गुण होते हैं और यह शरीर में खून बढ़ाने में मदद करती है। आइए जानते हैं कि हल्दी के सेवन से किन रोगों में आराम मिलता है और इसका सेवन किस तरह करना चाहिए। जुकाम में हल्दी के फायदे। हल्दी की तासीर गर्म होने की वजह से जुकाम में इसका सेवन करना फायदेमंद रहता है। हल्दी के धुएं को रात के समय सूंघने से जुकाम जल्दी ठीक होता है। हल्दी सूंघने के कुछ देर बाद तक पानी नहीं पीना चाहिए। सिर की फूसियों से आराम दिलाती है हल्दी। गर्मी के मौसम में सिर में फूसियां निकलना एक आम समस्या है। फूसियों के कारण सिर में तेज खुजली और जलन होती है। इस समस्या से आराम पाने के लिए हल्दी और दारू हरिद्रा, भूनिम्ब, त्रिफला, नीम और चंदन को पीसकर रोजाना सिर पर मालिश करें। हल्दी के फायदे। आंखों के दर्द से आराम दिलाती है हल्दी। आंखों में दर्द होने पर या किसी तरह का संक्रमण होने पर हल्दी का प्रयोग करना फायदेमंद रहता है। एक ग्राम हल्दी को 25 मिली पानी में उबालकर छान लें। छानने के बाद इसे आंखों में बार बार डालने से आंखों के दर्द से आराम मिलता है। कंजक्टिवाइटिस होने पर भी आप इसी घरेलू उपाय की मदद से आराम पा सकते हैं। हल्दी का गुण आंखों के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। हल्दी के फायदे। कान बहने की समस्या से आराम। कान से गाढ़ा तरल निकलना एक समस्या है जिसे आम भाषा में लोग कान बहना कहते हैं।